कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे वेलकम कहती हूँ। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Thomas Becket था कौन और Thomas Becket की डेथ कैसे हुई थी। तो स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। Thomas Becket बेसिकली लंदन में एक मर्चेंट का बेटा था, जो एक कॉम्प्लेक्स किस्म की पर्सनैलिटी थी, क्योंकि जब ये अपनी यूथ में था तो बहुत एरोगेंट, सेल्फिश और प्राउड किस्म का मैन था, ठीक है। लेकिन जब इसकी लेटर लाइफ की बात की जाए, जब ये बड़ा हो गया तो ये बहुत रिलीजियस, बहुत ही नेक आदमी बन गया। ये एक आर्च बिशप बन चुका था ट्वेल्थ सेंचुरी के अंदर, और वो टाइम पीरियड था हेनरी की रेन का, हेनरी की हुकूमत का टाइम पीरियड चल रहा था, हेनरी सेकंड। तो हालांकि ये मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता था, लेकिन हेनरी सेकंड जो कि किंग था उस टाइम पीरियड पे, क्लास डिफरेंसेस थे दोनों के दरमियान में, लेकिन दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। तो during the time period of Henry setting sorry Henry second, ये अपनी एक अच्छी पोजीशन पे आ गया था। और 29 December 1170 में इसको मार दिया गया था canterbury cathedral के अंदर। और इसकी एक बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, वो कहता था, will no one rid me of this troublesome priest. ये कहा करता था प्रीस्ट को, और ये इसके लास्ट वर्ड्स थे और इम्पोर्टेंट वर्ड्स हैं। अब हुआ क्या था, 1155 में बेकेट को Chancellor बना दिया गया था। हेनरी सेकंड ने बनाया था इसको। हेनरी सेकंड इसके ऊपर बहुत बिलीव किया करता था, इसकी एडवाइस को माना करता था, इस पर बहुत ट्रस्ट करता था वो। अब जो हेनरी सेकंड किंग था ना, वो चाहता था कि चर्च के ऊपर सिर्फ और सिर्फ इसका कंट्रोल हो। अब 1162 में थियोबेल्ट, थियोबेल्ट नाम का एक पर्सन था, एक आर्च बिशप था, उसकी डेथ हो जाती है। तो 1162 में थियोबेल्ट जो आर्च बिशप है कैंटरबरी का, उसकी डेथ हो गई। अब इसकी डेथ के बाद हेनरी को मिल गई अपॉर्चुनिटी कि वो अपने फ्रेंड बेकेट को वहाँ पे आर्च बिशप बना दे, और इससे क्या होगा, इससे जितना भी कंट्रोल चर्च का है वो हेनरी के हाथ में आ जाएगा। फिर क्या हुआ जी, बेकेट को वहाँ पे प्रीस्ट बनाया गया, फिर बिशप बनाया गया, फिर आर्च बिशप बना दिया गया कैंटरबरी का। अब हेनरी को ये उम्मीद थी कि बेकेट जो है वो चर्च को इसके कंट्रोल के अंडर लाने में इसकी हेल्प करेगा, लेकिन जब बेकेट की कनेक्शन स्पिरिचुअलिटी के साथ हो गई, रिलीजन के साथ हो गई, तो वो जो था वो लॉयल बन गया चर्च का। अब हेनरी चाहता था कि जितनी भी क्लरिकल प्रैक्टिस होती हैं, जितनी भी ये चर्च में रिलीजियस प्रैक्टिसेस होती हैं, उन सबको ख़त्म कर दिया जाए। सॉरी, जितनी भी रिलीजियस प्रैक्टिसेस होती हैं उन सबको ख़त्म कर दिया जाए, और जितनी भी क्लरिकल प्रैक्टिसेस थी वो सब की सब कोर्ट की बजाय वो आसान लफ्ज़ में बताती हूँ मैं आपको कि सिंपल वर्ड्स में वो ये चाहता था कि जो भी प्रीस्ट हैं, जो लीडर हैं रिलीजन के, वो सब के सब अपनी प्रैक्टिसेस छोड़ दें। मज़हब के कोर्ट्स के अंदर, यानी कि रिलीजियस कोर्ट्स के अंदर कोई भी मैटर ना लेके जाया जाए और इम्पोर्टेंस हो तो सिर्फ और सिर्फ किंग की अदालत की और बादशाह के कोर्ट की इम्पोर्टेंस हो। वो ये चाहता था। इसलिए वो चाहता था कि जो बेकेट है वो ये जो रिलीजियस सिस्टम चलता आ रहा है, मज़हब का सिस्टम चल रहा है, उसको एंड कर दे और वो जो किंग का कोर्ट है और किंग का सिस्टम है उसको प्रमोट करे, ये चाहता था। अब इससे क्या हुई कि इससे ये हुआ कि जो Friendship थी इन दोनों के दरमियान में वो आहिस्ता आहिस्ता ख़राब होने लग पड़ी, क्योंकि अब बेकेट को जब न्यू रोल दिया गया था, उस न्यू रोल की बेस पे इसके अंदर बहुत स्पिरिचुअलिटी आई, ट्रांसफॉर्मेशन आ गई और इसने रिलीजन को फेवर करना शुरू कर दिया। इसने जो हेनरी था उसके जो व्यूज़ थे, जो कॉन्सेप्ट्स थे, उनको डिनाई किया, हेनरी से डिसएग्री किया और हेनरी चाहता था कि इस कैथेड्रल को ख़त्म कर दिया जाए, तोड़ तोड़ दिया जाए, तो उसने इसकी बात से एग्री नहीं किया और इसी बेस पे हेनरी ने कहा तुमने मुझसे डिसलॉयल्टी की है, मैं तुमसे जो है ना अब अपनी Friendship ख़त्म करता हूँ। और उसके बाद ये इसको एग्जाइल कर दिया गया और ये फ्रांस में रहा तकरीबन छः से सात साल तक। अब 1170 का टाइम पीरियड था, उस टाइम पीरियड पे बेकेट को परमिशन मिल गई कि ये वापस आ सकता है इंग्लैंड में। हेनरी ने इसको अलाउ कर दिया, लेकिन इसका जो रोल था एज आर्कबिशप उसको रिज्यूम कर दिया गया और इसके बाद इसको फोर्स किया गया कि किंग की बात मान ले, किंग को ओबे करे, लेकिन इसने किंग को स्टिल डिसओबे किया, उसकी बात को ना माना। और इसके बाद चार नाइट्स, फोर नाइट्स इकट्ठे 29 December को कैथेड्रल के अंदर आए थे और आकर उन्होंने इसको कहा कि तुमने हमारे बादशाह को धोखा दिया, और ये कहकर उन्होंने मर्डर कर दिया था बेकेट का। और Thomas Becket की डेथ से थ्रू आउट द यूरोप बहुत ही ज़्यादा कितनी है वो दौड़ मच जाना, अपसेट सिचुएशन क्रिएट हो जाना, वो हो गई। फिर तीन साल बाद जो है पोप ने डिक्लेयर कर दिया कि बेकेट जो एक्चुअली में एक सेंट है, और वो कहता है यहाँ पे लाइक मिरेकल्स हुए हैं इसकी टॉम के ऊपर, इसलिए एक सेंट है। इसलिए इसने बेकेट को क्या किया डिक्लेयर, पैगंबर, अपने बिलीव्स के अकॉर्डिंग। और 1174 में जो हेनरी सेकंड था वो नंगे पाँव canterbury cathedral में आता है खुद को पनिशमेंट देने के लिए। और इस तरह से जो हेनरी का प्लान था कि वो चर्च को डिस्ट्रॉय कर दे, वो फेल हो गया। और उसके बाद प्रेजेंट टाइम में canterbury cathedral के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक स्टोन पड़ा है और उस स्टोन के ऊपर नेम लिखा हुआ है थॉमस का। तो ये था Thomas Becket, जिसके बारे में चौसर ने कैंटरबरी टेल्स में लिखा कि अगर इसके श्राइन पे जाएं तो आप प्योरीफाई हो जाते हो, आपकी सोल की रिवाइवल हो जाता है, आपकी स्पिरिचुअलिटी जो है वो इंक्रीज़ हो जाती है। और इसी के बारे में टी एस इलियट ने मर्डर इन द कैथेड्रल में इसके डेथ के सीन को डिस्क्राइब किया था। तो I hope कि आपको ये क्लियर हो चुका होगा। कोई कन्फ्यूजन नहीं तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।